के आशग लोग सबसे पहले time उनुको देखते हैं थाम इंटान्स को रिविजन करतेे हैं और time उनुके बाद हर एक ग्रामर्स चप्टर को को भाज हुआ करेंगे ठीक है ना सबसे पहले time और टेंस में हमनों देखेंगे क्या कि कैसे जो हमारा मेन भार बोता है भी वन भी टो भी थ्री भी फॉर भी फाइब के युज़स तेलेंगे हैना फर्स्ट टूल देखेंगे यहां से अगर जब भी किसी वाक्य में लगा हो तो उस वाक्य में हमेशा किसका प्रियोग होगा भी वन का या तो भी फाइब का भार्ब का जो पाँचवा रूप होता है उस सिंगलर होता है और भार्ब का जो पहला रूप होता है पुलल होता है भार्ब का पाँचवा रूप का पाचान क्या है S या E S भार्व के पहला रुप का पाचान का है जिसको हम पहले से जानते हैं चलेंगे अगला कोश्चन अगर उनिवर्सल तूरूथ अगर उनिवर्सल तूरूथ वाक आता है यानि सर्व व्यापी सत्य जो हमेशा सत्य होता है तो उसके लिए भी हम किसका पर्योग करते हैं भीवन या भीवाइब का अब वहाँ पर डिसाइड करेगा सब्जेक सब्जेक सिंगलर है तो किरिया सिंगलर लगेगा सब्जेक पुलल है तो किरिया पुलल लगेगा कलके एक्जाम में बहुत सारे स्टुडेंट्स इसी में गलती कर दे रहे हैं सिंगलर किरिया और पुलल किरिया उसकों समझे में नहीं नहीं आ रहे हैं इसलिए आप लोग गलती ना करें भीवन या भी फाइब इसे सुरज पूरव में निकलता है सुरज पस्ची में डूपता है प्रित्वी सुरज के चार तुरव भूमती है सब में भीवन भी फाइब लगेगा हाना अभी प्रोब्लम बनवाएंगे टाइम एंटेंस का ही अगला चलेंगे यहां से भविस के वैसे कार जिसकी निस्चिता 99 परसेंट हो उस परकार के वाक में भी किसका प्रयोग करेंगे भीवन या भी फाइब का बेंगे आप टुमोरो लगा वा है नेश्ट डे लगा हुआ है इसके चलते सेलविल प्लस भीवन का उज्च न खकरें क्योंकि वहां पर निस्चिता जो है कितनी परसेंट की है 99% की है तो क्या लगेगा भीवन या भी 5 लगेगा चलेंगे अगले 4 नमबर रूल में जब कंजेक्शन वाला भाग में अगर कहाने का मतलब जब 2 वाक आए और उसमें एक भाग कंजेक्शन है जैसे as soon as if when है ना तो कंजेक्शन वाले भाग में भीवन भी 5 तो अगले वाले भाग में सेल विल पलस भीवन का प्रियोग करते हैं यानि कहाने का मतलब एक वाक में भीवन भी 5 लग गया हो तो अगले वाक में हम सेल विल पलस किसका प्रियोग करेंगे भीवन का प्रियोग करेंगे क्लियर है ना अभी problem बनवाएंगे तो clear हो जाएगा चलेंगे now का मतलब होता है अभी at the present वर्तमान में at the moment अगर जहां कहीं भी हो तो उस वाक में is MR पलस किरिया का चौथा रूप लगेगा क्लियर है ना जैसे example के रूप में राधा अभी पढ़ रही है तो राधा is now reading है ना अगला question चलेंगे आसे दिखेंगे जब योजना दर्साना हो क्या दर्साना हो योजना दर्साना हो प्लानिंग दर्साना हो तो वहां पर गो किरिया से सहता लेते हैं और गो किरिया वहां पर आपके प्लान है है कि नहीं है चलेंगे अगले के तरफ जब वाक में just just now है ना ओल्रेड़ी recently at until लगा हो तो उस वाक में have has plus 3 लगेगा है ना विथिरी का प्रियोग जब भी होगा तो have has के साथ ही करते हैं time and tense में है कि ने चलेंगे यह आप लोग के लिए सबसे important rule है time and tense का जब वाक में since 4 लगा हो जब वाक में since 4 लगा हो तो उस वाक में have has been plus before का प्रियोग करेंगे है ना अभी प्रोबलम बनवाएंगे time and tense का तो clear हो जाएगा देखेंगे अगला यस्टरड़े yesterday मतलब विता हुआ कल ego मतलब पहले last मतलब नहीं अंतिम पहला previous मतलब पहला past मतलब भूत काल वे नहीं बीतियोग समय के बात कर रहा है है भाज के साथ आया भी थिरी और नहीं जानते हैं तो का है बीटू है तो एस्टरड़े एगो लास्ट पास्ट प्रिवेस डे टाइम लगा हो तो भीटू का प्रियोग करेंगे जब जोड़ा वाक आए और एक वाक में भीटू हो तो दूसरे वाक में हैड पलस भी थिरी या वाज वेर पलस भी फोर का प्रियोग होगा एक वाक पास्ट है तो अगला वाक भी मेरा पास्ट ही होगा अगर एक साइड में भीटू लगा है तो अगले वाक में भी वाज वेर पलस भी फोर लगा हो यह भी इंपोर्टेंट है रूल और वाइल से जोड़ा हुआ है त पास्ट में दो काम एक ही साथ शुरू एक ही साथ खतम होता है तो उससे वाइल से जोड़ते हैं और दोने वागत्तों वागत्व में वाजोर प्लस वाज व्याद में और आप्म करते हैं जैसे एक्जाम से रुप में राध्यादा नाच रही थी जब कि स्यामा स्याम गहारा था जब की रदनाच रहे थी दोनों का काम सुछोड़ाया की लुसक्त एक काम कम होगा दूसरा काम हो जाएगा यहां पे नहुआना चाहिए काना चाहिए नहुँना चाहिए है की ने चलेंगे जब वाक्य में tomorrow next हो तो cell will plus b1 का परियोग होगा है ना चलेंगे जब वाक्य में do, does, did, please, kindly हो तो वहाँ पर भी b1 का परियोग करेंगे क्लियर है इस एम आर के साथ भी फोर लगेगा याद रखेंगे हैब, हैज, हैड, विल हैब, सैल हैब के साथ किसका परियोग करेंगे भी थिरी का परियोग करेंगे यह हमारा time and tense का जितना भी रूल बताया गया है सब भी भी आई बहुत बहुत इंपोर्टेंट है कल ही के question द देखेंगे या से है कि I dash Spanish, बट इसमें option देखेंगे, जब question में time नहीं दिया हो तो option के करेंगे तो आहिए कैसा सब्जेक्ट रूप में है और नहीं है फिसकता है नहीं है नॉट लग सकता है अफ यहांपे स्पीग V1 लगा हुआ है क्या लगा हुआ है भी वन लगा हुआ है तो भीवन के साथ कई हैब का पर्योग करेंगे आप भी थी दिवाता तो हैब आ जाता कोई दिकत की बात नहीं है definitely कौन सांसर होना चाहिए मेरा c number क्या होगा वह सी अगला question चलेंगे देड़ेस हेर next week देखेंगे next week आ गया बताएं न भी tomorrow next day next morning next year अगर लगा हो तो स्वाक में किसका पर्योग करते हैं had come come will come come का होगा भाया will come अगला question when sita dash back we will discuss the problem a sentence को देखेंगे यहाँ पे will discuss will discuss लिखा हुआ है है ना यहाँ यहाँ पर भी आपको कहीं यह नहीं दिख रहा है time time कहीं दिख रहा है नहीं दिख रहा है तो इसमें भी चलेंगे had played supported हो सकता है राधा के साथ कहीं आर लगेगा हो तो सुनिए राधा सितार बजा रही है है ना तो सितार बजा रही है यहाँ पर बजा चुकी थी की बात कर रहा है है ना तो definitely मेरे कॉंसर हो जाएगा d number when the sun is shining we as welly देखें यहाँ पर आगे बजवली बता है नभी क्या बता है सब्जक्ट में रहता है वी हम लोग तो क्या होना चाहिए बताइए definitely answer क्या वेंट होगा नहीं भीटु है यह होगा नहीं यह होगा नहीं डेपनेटली का होगा डी चलेंगे जॉन डेस इन होस्पिटल फोर टू विक्स है ना अब बता दिये यहां पर फोर समय के पहले लगा हुआ है तो डेपनेटली उस वाक में है भाज बीन पलस भी फोर लगना चाहिए ना दो सबताहों से जॉन जो होस्पिटल है है ना अब यहां पर यह देखेंगे भार्व का पहला रूप लगाया हुआ है तो जब भार्व का पहला रूप लगाया हुआ है तो क्या वहां पर भी लगेगा नहीं आर लगेगा नहीं कहीं इजे अमार का साथ कहीं भी वान लगता है नहीं क्या लगेगा भाई डू न कोशन में don't disturb me I guess my homework यहीं सेम को संथा बढ़ते यहां पर प्लीज भी क्वाइट था वहां पर डॉन डिस्टर्ब था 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 प्लीज भी क्वाइट कर चूप रहें don't disturb करें कि मैं अपना homework कर रहा हूं तो आई के साथ लगेगा एम लगेगा क्या लगेगा रम लगेगा कल जो भी को संदेखा होंगे तो उनको पता ही होगा कि कैसे कुस्टन आया था है है कि ने चलेंगे अगले कुस्टन के तरफ कि चलेंगे यहां से दिखेंगे अब लो कि रिता डैस टूदा रेडियो है ना आज रिता रेडियो सून रही है तो रिता के साथ कहीं आर लगेगा अप्शन जब कोस्टन में टाइम ने दिया थे से छाटेंगे लिसेन भी वन दिया हुआ है और यहां पर एस राता तो भी होची भी फाइब लगा सकते थे लेकिन अभी फिलाल में ये नहीं लगेगा तो मेरा बेस्ट बnos च्रू होजाएगा यह लिस्निंगches v5 लगा है बताइए कौन सावरी ने turning तो डेफिनेटली टीच पहले से जानते हैं तोट नहीं जानते हैं यह भी टू है मेरा ही डैस फोर प्रैक्टिस एवरेडे हैं वह प्रतेक देन घंटों के लिए प्रैक्टिस करता है अब यहां पर एवरेडे एलवेज सेलडम नेभार डेली का लगता है भीवन या भीफाइ तो ही के एकॉर्डिंग टू भीवन लगेगा की भीफाइब तो भीफाइब लगेगा मेरा है की नहीं चुकि यह सिंगलर किरिया भी चाहिए सिंगलर चलेंगे लेट मी देस दे क्लास रूम प्लीज यहाँ पर प्लीज भी है यहाँ लेट मी भी है तो लेट मी प्लीज जहां भी आता है हमेशा किरिया का पहला रूप लगता है याद रखेंगे है की नहीं तो लिबिंग भी फोर हो गया लेप्ट भी टू हो गया लिब पहला रूप हो ग देखेंगे यहां went to sleep पास्ट में है इधर भी क्या होना चाहिए पास्ट में ही होना चाहिए तो यह turn तो होगा नहीं इसमें पहले से जानते है turn मतलब घुमाना turned, will turn, turning and definitely क्या होगा टर्ण होगा डेश यूर वार्क केरफुली है ना यहां पे question गलत है यूर नहीं होना चाहिए यहांगी ने डेश यू वार्क केरफुली अब देखेंगे यहां पे वार्क भीवन लगा हुआ है तो भीवन के साथ कहीं वाज लगता है क्या डू लग सकता है है बलग सकता है क्या नहीं तो कहा होगा प्रियोग करेंगे तो definitely मेरे का हो जाएगा learning कि चलेंगे अगला कि दिखेंगे यहां से इट है जस्टेन अभी दस बजा है हटाइए जस्ट जस्ट नाउ अल्लेडी री सेंट्री लगा हो तो उस वाकि में किसका का प्रियोग करेंगे जब और यहां पर है लगा हुए न डेपनेटली भी थरी का प्रियोग होना चाहिए तो कि सिंगलर है तो किरिया भी चाहिए सिंगलर और कि पुलरल होगा नहीं डेफिनेटली का होगा सिंगलर यह फ्लॉप्स आइड़ एस हे और सिंस मॉर्निंग सिंस फोर लगाओ किसी समाई के पहले तो वाज़ वेर किसका प्रियोग करते हैं है वहाज बीन पलस भी फोर क हेडैस यहाँ पर हेड टेक्टन लगा दि मतलब पास्ट में लगा दिया वाजय वई प्र पलस भी फोर लगा देता तो इधर जब पास्ट लगाए तो इधर हैडलous भी थिरी तेथ भी चुब Kingdom होन चाहिए है तो देखें की भी चुघटू कोन है पहले से जानते हैं भी 1 सारे दुनिया के सब्जेक्टर साथ किसका पर्योंक करेंगे व्यार का में तो यह किने मोदे किंड दलती नहीं करेंगे आप च्योंकि मोदी का अमेरिका जाना कितना परसंट निश्टीत है तो मूदी आप प्रप्र लगना चाहिए योग कि पाष्ट के वैसे काम है जो एक़ी साथ सुर्वर एक़ी साथ खतम हो रहे हैं तो ए डांसीं या डांसीं वाइड या डांसीं चलेंगे लेकिन सन को गोई एक कि पांच गोई एक पांच गोई एक है सिंगलर को आपी डिल्ली फाइब डेस एगो लास्ट पास्ट प्रिबेड़ डेस टाम का लगना चाहिए भीटू लीब मतलब छोड़ना पहला रूप है लैप्ट भीटू है लिफिए बिफोर है लिफ एस लगा यहां से ध्यान देंगे हम लोग अभी देखेंगे प्री पोजिशन में पहले देखेंगे इन और चलिएगा जब कोई सीमा रेखा के अंदर होता है तो किसका परियोग करते हैं इन का परियोग करते हैं मेरे पोकेट में एक कलम है न चलिएंगे बड़े बड़े सहर जिला के नाम के पहले भी का लगता है इन अगर किसी भी सवारी के पहले माई लगा हो या अर्टिकल लगा हो तो महां पर इनका परियोग करते हैं आई वेंट टू पटनाडेस का माई कार आई वेंट टू पटनाडेस माई कार तो इन माई कार बाई कार नहीं होगा है ना मौर्निंग एविनिंग एमेजमेंट के पहले एन लगेगा ये बहुत इंपर्टेंट रूल है और ये भी पांच और छे कल के एकजाम में इंट्रेस्ट पूछा था इंट्रेस्ट के बाद हमेशा कौन पी पोजिसन आता है इन आता है लेकिन बहुत सारे मास्टर लोग कुछ बता रहे हैं ना देखेंगे आप लोग इंट्रेस्ट के बाद हमेशा का आएगा इन पीलीब के बाद का आएगा इन ऊसके बाद रहुत देखते हैं और ऑडिल इल का मतलब होता है वे पार करना अगरम कह पार पर करना होगा फिच्वास्ट है नோ कि बात्य कि एन लगेगा चलेंगे छोटे छोटे सहर गाउं के नाम के पहले का लगता है इसके एक्जामपल्स को जूरू देखेंगे एक्जामपल्स आपके लिए बहुति इंप्रटेंट है जब कोई पर का अर्थ दे तो जैसे at दूर, at home, at school, at station, at station, at station होता है night, midnight, etc के पहले भी का लगता है, at लगता है laugh यह बहुत important, astonist, looked, surprised, arrival alarm, shocked, के बाद हमेशा का लगेगा, तो at लगेगा, याद रखेंगे और इसका a b important question, और a b important questions, a b important question, a b important questions जितने भी important questions है, a, उसका हम टिक कर दे रहे हैं, आप लोग जिरूर देख लेंगे, है की नहीं यहाँ पर आगिया since और for, since जब भी अगर आपके किसी वाक में टोसे होसे लोसे नोसे लगा हो तो वहाँ पर हम किस का प्रयोग करेंगे, उस परकार के वाक में प्रयोग करेंगे, जिस वाक में have, has, been, इसमें head भी आ जाता है और भी फोर हो, तो उस वाक में हम किस का प्रयोग करेंगे, since या फोर का, तो since तब लगेगा, जब टोसे होसे लोसे लोसे नोसे रहेगा, तो का लगेगा, फोर लगेगा, जैसे example देखेंगे यहाँ पर, I have been reading this 2022, 2002, 2002, 2003, सोंबार, मंगलबार, बुदबार, जनवरी, फरव नहीं है, तो का लगेगा, भी या, since लगेगा, I have been reading this two months, है न, यहाँ months, दो महीनों से, टोसे होसे लोसे, नो, फोर लगा हुआ है, के लिए के अर्थ में हम किसका प्रयोग करते हैं, फोर का प्रयोग करते हैं, hunger, eager, payment, कलाया था, pay for, payment, याद रखेंगे, आप लोकल के एक् चलेंगे, यहां से, off-cavages, off-form-cavages, clear है न, देखेंगे, इसका, इसका प्रयोग, निर्जीव के अधिकार बताने के लिए क्या जाता है, the color of the pain, कलम का रंग, कलम का रंग, रंग पे किसका अधिकार है, कलम का, तो अधिकार बताने के लिए, किसका प्रयोग हो रहा है, off का आपड़ करें कोई बी बस टू से नया बस्तू बना हो और वह पुना बस टू प्राफ दैस्जमपल लकटी से टेबल बना तो क्या लकटी बनेगा परियो बनेगा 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 नहीं करसा और लोहा से इत विफया तो फिर लोह मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा मिल जाएगा तूस कंडिशन में आपका टेबल इसमेड़ अपूर्ड ए बहुत इंपोर्टेंट रूल आप लोग के लिए अपयर्ड । एबल प्रूप एक्सकूजड अवेयर कोंसेस्यास याभी पूछा वाता। घिल्टी इसके बाद हम इसका किसका पुर्योग करेंगे। ओफ का पुर्योग करेंगे। देखेंगे। अलगाव दर्साने के लिए जब भी किसी की अलगाव दर्साना हो अलगाव का मतलब उससे अलग होना हो तो किसका प्रयोग करते है फ्रॉम का जैसे एकदाम पल राम एज अपसेंट देश्ट अकलास राम जो है कलास अपसेंट है तो हम किसका प्रयोग करेंगे फ्रॉम का कोई बस्तू से नया बस्तू बना हो और नया बस्तू से वो बस्तू पुना प्राप्त ना हो जैसे दूद से दही बन गया तो फिर दही से दूद बन जाएगा नहीं आप मानते हैं फल से आपको सराब बन गया तो क्या सराब से फिर क्वाइन एज मेर्ड डैस प्रोट्स का लगेगा कल के कोस्तन में यह कोस्तन पुछा हुआ है बिख्याद विख्याद टीचर लोग यहां पर एट का प्रयोग कर रहे हैं आप लोग भी जितने भी हमारे पैरे स्टुडेंट देखें होंगे दुख के किसी भी कारण को बताने के लिए वहाँ पे फ्रॉम का प्रयोग किया जाता है सफरिंग के बाद हमेशा फ्रॉम आता है सफर के बाद हमेशा क्या आता है फ्रॉम आता है याद रखेंगे चलेंगे आंस देखेंगे सवारी से लिया जाए जब भी ऐगर सहायता सवाक से लेंगे तो किसका पर्योग करेंगे हsın बाई का प्रयोग करेंगे बांतौ तोल में अगर तुलना करना है तो वहां पर भी बाई का प्रियोग करते हैं राहुल जो है सोहन से पांच इंच लंबा है जैसे आप है नो मेरे से कितना पांच इंच लंबे तो इवा टॉलर दैन आई भाई five inches है कि नहीं पैसी भाइस मत पता ही है भाई का लगता है सरीर के किसी भी अंग से सहाता लेने के लिए किसका प्रियोग करते हैं भाई का प्रियोग करते हैं है ना by heart है ना by eyes by hand clear है जब बस्तू से सहाता लेंगे तो किसका प्रियोग करेंगे किसका प्रियोग वीद का, I write a letter that's a pain, I write a letter with a pain, के साथ के अर्थ में भी वीद लगता है ये बहुत इंपोर्टेंट है, rule number कितना third, किसका वीद का, है कि ने, वीद का third number बहुत, agree disagree मतलब राजी disagree नराजगी annoyed नराज dis annoyed मतलब नराज नहीं होना, family परिचित, pleased satisfied, satisfied angry, गुसा dis pleased, नाखुस ये सब का, डिल डिल का मतलब बातचित करना इत्यादी का प्रियोग, परसन के लिए होता है, तो इसके साथ हमेशा वीद का प्रियोग करेंगे I agree with you clear है, चलेंगे अब देखेंगे on और into जब कोई किसी के उपर हो, अस्थाई हो और सटा हुआ हो, तो आपे किसका प्रियोग करेंगे on, रामेजर स्टेंडिंग on the road on the road, है ना, स्वान सिटिंग on the bench, clear है, चलेंगे दीन या दिनांक के पहले भी किसका प्रियोग करेंगे on का, I came here on Monday, है ना, I went to दिल्ली दीन और दिनांक के पहले भी क्या लगता है, on I came here, yes, on Monday, है ना, अपनी on, call, depend के बाद भी क्या लगता है, on, कल आया था dependent, याद रखेंगे dependent के बाद हमेशा क्या आता है, on आता है, कल भी एक question पुछा हुआ आपके exam में, है की ने, अभी 3-4 question देख लिया, संसार के वैसे साधन जो मानो जाती को, खुलो रिप से आता है, fit, के बाद पहले का लगेगा, on, horse, का लगेगा, on, I came here, yes, fit, है ना, मैं, यहाँ, मैं, पैदल यहाँ आया, तो, का लगेना चाहिए, on लगेना चाहिए, है ना, into, जब रूप परिवर्तन हो, जब किसी के रूप में changing हो, बदलाव हो, तो किसका परियोग करते है, into का, cut the apple dash four parts, एक save है, जिसको मैंने कितने पार्ट में कर दिया, चार पार्ट में कर दिया, into लगेगा, ram, jump, dash, the river, into, पहले, ram कहां था, बाहर था, नदीम चला गया, एक frog fail dash the wheel, एक मेढक जो है, और कहां गिर गया है, कुवा में गिर गया है, तो क्या लगना चाहिए, into लगना चाहिए, break into जवरदस्ती घुसना, brushed into फूटना, याद रखेंगे, एक बहुत important है, चलिए, याद रखेंगे, प्रियोग लगभग या के बारे के अर्थ में क्या जाता है, इसका प्रियोग लगभग के अर्थ में क्या जाता है, tells, says के साथ भी क्या लगता है, about लगता है, है न, चलिएंगे, above या उभर के प्रियोग के उपर के रुप में करते है, a plane flew dash over my head, याद रखेंगे, मेरे सर के उपर क्या उड़ा, plane उड़ा, जब कोई अंदर ही, अंदर होकर बाहर निकले, तो क्या लगएगा, in, through लगएगा, तो water is flowing dash the hole, पानी जो है, hole से, छेद से बाहर निकल गिर रहा है, न, निकल रहा है, flow मतलब भाना वता है, तो क्या लगएगा, through the hole, राहोल पासट दगजाम dash difficulties, many difficulties, है की न, the train पासट दटूनल्स, क्या लगएगा, through the tunnels, चलेंगे, एगेंस्ट, एगेंस्ट का प्रियोग के बिरोद, यह से सटकर के अर्थ में करते हैं, down, के निचे, उपर, के उपर, down, उपर से निचे के तरफ गती को दिखाने के लिए, नीचे से उपर के तरफ गती को दिखाने के लिए, under, के निचे, जब उसकी दो दिसाओं से घिरा हुआ, between, के बीच, दो के बीच रहेगा, तो between, among दो सदी के बीच, आप्टर के बाद का प्रियोग के जएता है, इतना आपका इंपोर्टेंट स्पीर पोजिशन का टॉपिक्स है, अब इसके प्रोब्लम्स को हम लेकर चलते हैं, देखेंगे, हर इंपोर्ट के बाद याद रखेंगे, हमेशा इन का प्रियोग होता है, याद रखेंगे, फॉल्ट इन हर, I have lived in this town, चैल्ड हूड, आगे ना, मैं बच्पन से इस सहर में रहता रहा हूँ, तो चैल्ड उट बच्पन से टोसे हो से लोसे है, नहीं है, तो का लगना चाहिए, सिंस लगना चाहिए, इस मेटरी इज डिफरेंट, अई बताया ना, डिफरेंट आजाएगा, अपसेंट आजाएगा, सफ्रिंग आजाए, तो का लगना चाहिए, फ्रॉम लगना चाहिए, का लगना चाहिए, फ्रॉम, लेडर मतलत है सिन्या, तो सिन्या पर सटल है कि हटल है, का लगना चाहिए, लेडर ओन, सीता फिल डैस दर इसको, तो रिक्सा जो है, रिकसा से उपार से निचा के तरह गीड़ेगी है न तू उसमें गत्य आएगा की नहीं यह दट जीट्फेजिक्ग हता है न अब यहाँ पे 2x róż होगा良जिट उपने पार्शित करना मंनॉटा that can also आप मोहन डिश्ट से साप सुत्रा आप करता है डियल करता नहीं बात चीत करता है तो क्या लगना चाहिए वेज लगना चाहिए लूक के बाद हमें सा कई अट आप लूक एट याद रखेंगे आपना कुस्तन है पटना situated, that's the bank of the Gangas है ना, तो पठना is situated on the bank of Ganga on the bank of Ganga I bought this book, है ना, actions यहाँ पर का लगेगा? फ्रोम लगेगा चलेंगे यहाँ से, there is a bridge dash the river है ना, there is a bridge dash river, है ना नदी dash pool है, है ना, अब समझेंगे नदी के उपर भी pool हो सकता है, लेकिन यहाँ पर नदी के पार pool है तो definitely इसके लिए best option कौन सा है, across ही है, अगर ओभर रहाता तो ओभर करते हैं, the dog is laying on the floor, dash the table, under the table, under the table, he passed me, sorry, he pleased me, वो मुझे से खूस है, pleased पता है न, pleased, satisfied, annoyed, agree, disagree है न, उस सब के बाद के आता है, वीथ आता है, चलेंगे, अगला एक्जामपल के तरफ देखेंगे, he is going, dash leave next week, है न, यहाँ पर go, dash going on, going on का मतलब होता है, जारी रहना, है न, go on का मतलब जारी रहना, है न, go on मतलब जारी रहना, यहनि, वह अगले सब्ता भी छुटी पर जारी रहेगा, है न, रहा रहा है, harassment is addicted, addicted याद रखेंगे, addicted to होता है, addicted के बाद किसी चीज का लगत हो जाना, harassment is addicted to gambling, यहनि, उसका husband जो है, उसका पती जो है, जुआ का आधी है, है न, याद रखेंगे, he killed the tiger dash again, he killed a tiger dash again, यहाँ पर किसी बस्तू से साथा ले रहे हैं, का लगेगा, वीथ लगेगा, he has been absent dash Monday, तोसे होसे लोसे नोसे नहीं है, का लगना चाहिए, since लगना चाहिए, का लगना चाहिए, he left Delhi this morning, he left from four, left for Delhi, वह इस सुबार दिल्ली के लिए क्या हुआ, left हुआ, मतलब चला, leave the class dash once, at once, at once तो है नहीं इसमें, है की नहीं, याद रखेंगे, at once का मतलब होता है, तुरंद इसमें अप्सन ही गलत है, at once होना चाहिए, तुरंद, he was astonist, astonist, है ना, है ना, socks, उसके बास से आगे आपको look, इस सब के बाद का लगता है, at लगता है, astonist का मतलब होता है, कैसी सर्फ, आस्चर चकीत होना, वह, है ना, बूरी निउस पर, है ना, sad news पर, आस्चर चकीत हुआ, तो at लगेगा, India, deepest, England, deepest, के बाद हमें साफ रॉम आएगा, आपको बताया गया, उपर पहले देखेंगे, फिर पुशन्स के रूल्स में, I am vaxxed, that's my brother, है ना, I am vaxxed, है ना, मैं अपने भाई के उपर क्या हूँ, चिंतित हूँ, तो भीया, है ना, I am vaxxed, है ना, at or on, देखेंगे, चलेंगे, देखेंगे, आँसे कुशन्स है, I am vaxxed, देश्म में brother, मैं अपने भाई के उपर, vaxxed हूँ, चिंतित हूँ, परसान हूँ, हान तो भाई से सटल है कि हटल है, का लगना चाहिए, at लगना चाहिए, ठीक है न, दार किये, are you familiar, familiar, and wired, agree, है न, deal card by park, sorry, बाच्चीत करना हो, तो क्या लगता है, weet लगता है, I have passed the exam, that's many difficulties, through many difficulties, मैंने बहुत difficulties, से प्रिक्षा पास की, the airplane flew, dash my head, over my head, सचीन गेट्स, of dash morning, देखेंगे, सुबा, morning, के पहले, in लगेगा, पक्के समय के पहले, at लगेगा, तो का लगना चाहिए, in और at, चलेंगे, I wrote a letter, डैसिंग, एक questions, आप से कही, पुछा जा सकता, आपकी exam में, I wrote a letter, dash ink, यहाँ पे कोई बस्तू नहीं है, यहाँ पे material है, हैना, दियाद रखेंगे, जब ink की चर्चा करेगा, तो वहाँ पे वीद का प्रयोग नहीं करेंगे, किसका प्रयोग करेंगे, इन का प्रयोग करेंगे, one cannot live, without tear, हवा की बिना कोई नहीं डा सकता है, हैना, he dead, dash starvation, हना, वह भूख से मर गया, तो बतायाना, जब अचानक मिर्ती होगा, तो फ्रॉम लगेगा, बिमारी से मिर्ती होगा, तो अफ लगेगा, कहा लगेगा ना चाहिए, प्रॉम्ब लगना चाहिए पुलिस कोड़ दर ठीप डेस्ट दर आम्स है ना अनि बाहूं से पकड़ा है तो शरीर के किसी व्यंग से सहता लेने के लिए भाई का प्रयोग करेंगे इस पेंड की डाली दिवार से का है सटल है तो सटल बता है ना एगेंस्ट का प्रयोग सटे हुए कि भी अर्थ में करते हैं है कि नहीं ध्यान देंगे यहां से कि यहां सामनों देखेंगे भी भाईस है कि नहीं भाईस जो होता है वो दो परकर का होता है एक होता है एक होता है एक्टिव भाईस और पैसी भाईस होता है है ना हमारे चाम में जो कॉस्टन साता है एक्टिव से पैसी पैसीब से एक्टिव में बदलने के लिए आता है है कि नहीं में भर्ब जो भी होगा भी 3 प्लस बाई जाद रखेंगे भी 3 के प्लस भी 3 प्लस बाई लगेगा और पैसी भाइस में में अभजक्ट के ठिक पहले जोगा helping भब जहां बुलाएगा वहीं जाएगा अगर active भाइस में अगर छे सब लगा है तो पैसी भाइस में किसका प्रोप active भैस में भी भी 5 तो पैसी में 88 लगा है भी ना इस Augen प्लस भी प्लस भी लगा है तो के साथ भी जोड देतें इंप्रिप इंपरेक्टिव संटेंस अता होता है एक होता है सलाह देखेंगे तो जहां भी इंप्रेटिव संटेंस आता है बी प्लस भी थरी लिखते हैं यहां पर भी प्लस भी थरी लिखते हैं जैसे दिखेंगे यहां करना लेट अब बाहर वाली वाल तो घर वाली भी फरी ब्री मतल refers व待って नहीं नहीं को एक प्लस भी थरी मतले नयुट है थो दो जरुधा हो तो यह रीकवेस्ट्र बाकी & अथ कि नहीं है चलेंगे आप तो इसका कि अभी तो प्रोलम्स में पास अब लेबल नहीं है बट आप जुरूर देख लेंगे है कि नहीं आपके पास भी है अगर जिसको भी कहीं फंसता है क्वेस्टन बनाती प्लेड में तो डेफिनेटली हम से पूछें हम आपके लिए ततपर ह लगाना है तो याद रखेंगे भी फोर जैसे माई गोइंग योर कमिंग योर स्लिपिंग आवर स्लिपिंग योर लाफिंग हीज कमिंग हीज लिभिंग याद रखेंगे प्री पोजिशन के बाद भी हमेसा हम जिरंड का ही परियोग करेंगे याद रखेंगे जिरंड का ही पर्योग करेंगे भी फोर के बाद किसके पास प्री पोजिशन के बाद अगर एन आजा है एट आजा है वी था आजा है फोर आजा है सब के बाद हमें साका लगना चाहिए भी फोर जीरंड लगना चाहिए कि इसका प्रियोग होगा भी फोर का प्रियोग होगा किसका प्रियोग होगा याद रखेंगे आप लो है कि नहीं है यहाँ पर देखेंगे like मैंड ये सब है ए भी सब्जक के रुप में काम करता है बाकि यह मेन यूज़ा जया जान रखेगा यह भी सब्जक्त के रूप में काम करें लाइक वांट वस्टु इंटेंट प्रिफेर्ड एबाउट के बाद टू प्लस भीवन का प्रियों करेंगे जिसको हम इनफिनिटीव बोलते हैं अभी फोर को जिरंड बोलते हैं लाइक वוש्टु इंटनेल्ट इससद के बाद लेकिन यहां देखेंगे लाइक के बात यहां भी प्लस भी यहां पर अब्जेक्ट मिल जाएगा तो क्या लगेगा टू पलस भीवन लगेगा के साथ भी टू पलस भीवन का प्रियोग करते हैं एक्जामपल के रुप में मैं खाने वाला हूँ I am to eat वह जाने वाला है वह सुने वाला था तो he was to sleep वह जाने को है he has to go मोहन आने को है जब मोहन को आना है जब मोहन को आना पड़ता है तो मोहन has to come मोहन को जाना था मोहन had to go याद रखेंगे इसका प्रियोग हम करते हैं है ना चलते फिर आगे यहां संव लोग आटिकल्स को यह थोरी को देखते हैं जब भी अगर singular कंटेमल नावन का पहला लेटर का उचरण को से गया हो तो ए लागेगा और जब भी इस इसका एक्जामपल बताया कराएं का भी एक्सक्लामेटरी वाक अगर कहीं भी एक्सक्लामेटरी संटेंस आता है जिसमें यह साहिन लगा हो तो उस वाक में AN का ही प्रयोग करेंगे संचीप नाम जो MLA MP, BDO, CDO यह सब के पहले भी क्या लगता है AN लगता है तो इसके पहले क्या लगेगा A लगेगा adjective प्लस noun तो इसके पहले क्या लगेगा H A A N एगा यह बहुत इंपोर्टेंट है आप लोग के एक्जाम में पूछा जा सकता है तेल अलाई जूट बोलना मेक अनवाइस हला करना टेक अरिस खत्रा मोल लेना बहाना बनाना टेक अन एक्सरसाइस बयाम करना उसके बाद से एन इफोर्ट उसके पहले क्या लगेगा अब चलेंगे यहां से उसस अफ दो देखेंगे अगर जब भी कोई दो नाउन प्री पोजिशन से जुड़ा हुआ जब भी कोई दो नाउन प्री पोजिशन से जुड़ा हुआ है और पहला नाउन कुछ भी हो कुछ भी रहेगा का लगेगा का लगेगा दो चलेंगे अगर सुपरलेटिव डिगरी कहीं भी आता है उसके पहले हम दो का परियोग करते हैं तो उसका पहुआ होता है क्या कि एडचक्टीव के लास्ट में सब्सक्रइद्र करते हैं जैसे एडचंट इशेद्र लगा रहेगा जैसे smallest smallest सब्सक्रेद्र च्राइब इस सब के पहले का लगे या दो लगेगा ओरीनल अडियक्टिब है न यह क्रमांक को बताता है और अडिनल अडियक्टिब जहां भी आएगा सब अपने पहले का लेगा दो पर सेकेंड डर्ट हर्ड इस सब होता है धार्मिक गरंद कल पुछा भाई को संस्थ धार्मिक रमायन लगेगा नदी के नाम के पहले ब्रहमांड के कोई भी यंग के नाम के पहले भोगोल से संब्धित सरीर के कोई भी यंग हो एतिहासिक बहुत इंपोर्टेंट है एस्पीक दात्रूथ सत्य बोलो एस्पीक दात्रूथ हो गलत है एस्पीक दात्रूथ सत्य बोलो याद रख सब्समigration कोई भी सब्सक्राइप का नाम मोच के प्लारटिकल नहीं । किसी भी बीमारी के नाम के पहले भी आर्टिकल का प्रियोग हम नहीं करेंगे बाबू याद रखिएगा आप लोग चलते हैं इसके अब्जेक्टिफ को किरप्या मुझे दें डा डा डाटिपर होना चाहिए है डा तो का ही होना चाहिए डाटिफ है देखेंगे यहां पर भी नाउन यहां पर भी नाउन जब भी अगर में भार्व में आई अंजी लग जाता है तो नाउन के रूप में काम करना लगता है तो यहाँ पर इसके पहले का लगना चाहिए द तो इसका बेस्ट अंसर क्या होगा द दसन हाना ब्रहमांड कांग सूर चंद्रमा ममा सौब कोई दिसा का नाम क एंसर चलेंगे एगला क्यों साब का संस फ्रांसिको इज आप इड्यक्ति मिला यहां पर नाउन मीला तो जब भी प्लस नाउन आता है तो उसके पहले किसका प्रेव करेंगे तो फाइन है फाइन मतलब अच्छा तो यहां पे फाइन फो आ रहा है तो डेफिनिटली यह वन इक्ट प्लें और एक्ट प्लें वान व या उतर काल के एक एलगे exam हवाग डैस किलो ख किलो का हव तो कितना किलल का एक किलो तो हाफ एक हव एक टे लगेगे है न जालेंगे अगला को सन्सेह को सम्फ डिग नहीं है लिख लर्टे हैं इस एलडर सिस्टर सब्सक्राइब देखेंगे यह आपका संचीप्त नाम है तो संचीप्त नाम के पहले भी एन का परियोग करते हैं लेकिन एस पी एस पी और से ओ में आ रहा है एस लिखाया तो इससे सो मत पढ़ेंगे सब पी ऐसे नहीं जैसे देख लेंगि आप बता देतें आपको एस पी लिखा ना एस पी तो पहला लेटर कहां और से ओ में आया ना एन लगेंगे पर यहा पर यह पे उ देख रहे हैं यह फूल अप एनम मार देंगे गलत है दिखे इसका प्रोनशीयम इसका उच्ण सेंग कहा जा रहा है और से औन एस औने स्ट्पर और सुपर यहाँ यह व्यष पर और यह टी हरति संसर्ट यहांना छाहिए स्य और पर सच्वर्याव कॉछतल में नहीं को से ग्यांव में रहा है यारा यह बेदार्मिक गरांथ और लुझेगा है ना कल पुछा गया एक question से एक questions पुछा गया को दा लगना चाहिए कल लगना चाहिए दा लगना चाहिए डास man is mortal man mankind o man इस सबके पर अर्डिकल का प्रयूग नहीं करेंगे यहापे no and non होगा क्या होगा non चलेंगे he returned after dash hour घंटा hour नहीं hour होता है तो एन आवर होगा क्या होगा एन आवर इव टॉल्ट डैस लाई यू टॉल्ड अलाई यू टोंड अलाई बोले ना तेल अलाई होता है तो यहां पे तेल अलाई इसको ए आकर कॉंप्लीट करेगा डेपनेटल ही में रहाऊगा ए होगा और उन्हें स्थीड रेटिव डिगर है तो सुपरलेटिव डिगरी के पहले भी हम किसका प्रियोग करेंगे तो दौका दौका दौक मॉस्ट बूटिफुल यह भी कॉंप्रेट कोस्टन्स नहीं है मोधिड एस ओनरेबल एचागी आप समझेंगे कि यह लगा दे हम नहीं देखिए उसका उचलन कहां जा रहा है औ यह सुप्रलेटिव डिगरी दोनों के पहले का लगेगा दहा लगेगा जाचरलू कि किसी नाम टीकल का प्रियोग नहीं करेंगे गा कोई अर्टिकल नहीं लगा रीच डयास यार्माईजर बताया न किसी भी एड़्यक्टिव आपक्वालिटी के पहले अर्टिकल का प्रयोग नहीं करेंगे लेकिन अट्जक्टिव प्वालिटी के पहले अट्डवक्ण तब होगा जब उसके पुरे समधाय का बोध कराना सारे धनी लोग दा पूर मतलब सारे गरीब लोग दा गुड मतलब सारे अच्छे लोग तो यहां पर दा लगना चाहिए हो लुला हो 12 आप अगर आ जाता है तो समय लेंगे अ की ऊपर लेटीव डिग्री में तो क्या होगा दो ने डूज़ा नेक्स हो जाएगा डच आइस फ्लोट्स वाटर और अब यहां पर आइस कॉन डिगरी तरफ देरी करें आइस कौन नाउं में देख सकते हैं छू सकते हैं लेकिन गन सकते हैं नहीं अब लेंगे गनेंग कर तो बरक को ड्रे पार्यें वह निसी और में वह तो यहां पर नके साथंदे सहाथ यहां पर लेगा रहर सै यहां के सबसे रूल से दो तीन questions पूछा हुआ है आप लोग ध्यान रखेंगे है कि ने देखेंगे जब वाक आपका optative हो अगर यह वाला sign दीख जा है तो उस वाक में हमें सा make up पर्यों करेंगे कल के एक जाम में questions पूछा है है ना याद रखेंगे यह जहां भी अगर sign आता है उस वाक में में लगाना है जब वाक में questions mark हो और subject आई हो है ना तो वहाँ पर भी में लगेगा जैसे आप में I go out sir में I coming sir में I help you देखते हैं आप लोग देखेंगे अगर subject you हो तो can का प्रयोग करें जब वी हो तो सूढ का sufficient करेंगे आप वीडियो में बताया गयाàng कि सूढ कब लगेंक सब्सक्राइब का प्रयोग करेंगे याद रखियेगा tomorrow next again and again हो तो उस वाक में cell will plus given का प्रियोग करेंगे आप लोग मोडल भर्ब का जा कर वीडियो देख सकते हैं वहाँ से समझाया गया और बताया भी गया खेलेंगे इसका अब combine sentence दो वाक दे देता है और दोनों वाकों को जोड़ कर चार अप्सन देता है कहता है कि बताओ इसमें best option मेरा कौन है तो इसका questions बनाने के लिए सबसे पहले हमें sentence को देखना है और जिससे हम जोड़ने जा रहे है जदी दिया हुआ sentence वाक के past में है तो रहा answer भी past में होगा अब question दिया है past में answer present वाला चुनेंगे नहीं परजंट या future होगा तो परजंट या future में उसके बाद यह देखे कि कौन सा option best अर्थ दे रहा है जो option सही अर्थ दे रहा है वहीं मेरा best answer होगा किसका combine the sentence का यह तिन number आपका क्या होता है clear होता है यहां समलो कुछ questions देखते हैं syntax का subject verb agreement का इसका theory तो भी available नहीं है मेरे पास और board पर पढ़ाने में timing ज़्यादा लग रहा है है नो इसलिए आपको questions लेकर रहा है इसके according to समझे लेंगे आप है की नहीं और आपको पढ़े पढ़े भी आपको पढ़ाया गया है भरवका पर योग करेंगे तो दो मेंसे कोई एक तो इज लगेगा definitely है आप कहेंगे hedge भी लग सकता है sir हाँ लग सकता है बट hedge तब लगता ना जब यहाँ पे आपका भी थीरी दाता लेकिन यहाँ पे आपका क्या है acceptable है है की ने आपको यह rule बताया गया है की जब भी अगर कोई दो profession कोई दो post दो पद end से जुड़ा हो और article किसी एक को पराप्त हो तो इससे पता चलता है की ब्यक्ती एक ही है ब्यक्ती एक ही है लेकिन पद कितना है दो तो इस सिंगलर होगा की पुलल होगा सिंगलर होगा तो इस conditions में हम सिंगलर किरिया का परियोग करें जब दो पद अगर end से जुड़ा हो article किसी को एक को पराप्त हो तो तो इससे पता चलता है ब्यक्ती एक ही है जैसे यहां पर ग्रेट स्कॉलर end poet एक ही ब्यक्ती जो है महान विद्वान भी है और कभी भी है अगर दोनों के पहले article लगता है तो इससे पता चलता कि ब्यक्ती दो है और पद दो है है ना तो यहां पर यह सिंगलर है तो सिंगलर है तो किरिया भी सिंगलर चलिए अब है तो पुलल है यह लगा हुए सिंगर किरी खुआ होता है जिसके लाश्ट में एस से लगा रहाता है डपिनेटली मरे बी नमर अशर हो जाएगा चलेंगे बताया गया था आपको की बताया थे यू लौट ऑप लॉड्टी ऑप के साथ आने वालाना उन्टेबल भी हो सकता है और अनकटेबल भी हो सकता है पूल सेंगलर तो इसलिए वहां लगेगा राइस एड करी डैस माइफ हैबरेट फूड कल के कोश्ण आया हूँ आप लोग देखेंगे कल एड सिंटेक्स में कोश्ण पूचा हुआ है जाद रखेंगे है ना देखेंगे डैस ही ड्राइब टु वर्क आप देखेंगे यहां पर हम किसका परियोग करेंगे है की नहीं बहुत बहुत कुषंस पांच स 됩니다 है ना अभी यहां पर ड्राइब आया हुआ यह भर्व का पहला रूप नहीं है सब लगता जब ही त्लु नाट लगा सकते हैं नहीं कि यह د है तो नहीं सब सिंगल तक होगा अ होगा होगा इसए इसे परी पोजिशन से जड़ा हुआ हो से पहले बाले यहां पहली नावन के कमत की प्राइस के कीममत बढ़ गई है तो यहां Colbert कि मत सिंगलर होगा। इसलिए किरिया सिंगलर हुगा। तो म는지 मैं और इसलिए कई और दोस्त कितना हो गया है? तो सिंगलर के पुलल मैं? पुललल लगा। ऑवाद हो सकता है ड़्स तो होगा तो कि तो य़ू होगा नहीं तो डीड हो नहीं लेकिन बीड तब होता जब इसमें था लेकिन यहां पर देखिएगा बाबु एबरी डे दिया हुआ है परती एक दिन तो क्या लगना चाहिए हो डू लगेगा ना चुकि परती दिन भी वन भी फाइब लगना चाहिए ना तो डीट को हटाईए ना तुझो बाहरी होने तुर कोन ज़रूरत नहीं के ओना ही अच लगे लगना चाहिए एच आप दड़ा ज़रूरत ना इटर आप ना अजैगा है तो इसलिए यहां पर क्या लगना चाहिए ए जवागना चाहिए लगना चाहिए लगना चाहिए तो singular career के रूप में यहाँ पर M है और यहाँ पर is भी है और यहाँ पर has भी है देखेंगे आपका confusions में है यानि का questions each of the teachers working in my school मेरे school में है ना जितने विए सिक्षक्स काम करते हैं उनमें से एक पर तेक है ना क्या है फिमेल है तो भी यहाँ पर hails तो लगेगा नहीं यह लगना चाहिए न राइज़ साथ और नाइदर के साथ नर साथ भुडल vara में हमेसा ये वाला सब्जक्ट कर डिसाइड करता है है कि नहीं तो देखेंगे ही इसके अंसार है तु लगेगा नहीं ही है भुता नहीं आर होता है टाइमेंट टाइडेस फॉर नॉन समय और जुआर भठा किसी के लिए इंतजार करता है नहीं करता है लेकिन हडाइए समय और जुआर भठा को मिला कर देखिए मिलाने परिक होगा कभी नहीं होगा मिलाने परिक नहीं होगा तो सिंग्लर की पुलल पुलल तो क्रिया भी का ल अगर जी सब आता है तो पूछा जाता है तो कर लागे कि लोगए पीम नमबर आप बोल यानि बहुत लड़के दो ओम आप है नहीं मेजुरेटी ओप यह लार्ज नमबर आप मेनी आयना व्यला भुल पूल नीरजक्वरों चाहिए नॉट अनली बटल सो तो इसके साथ लगना चाहिए तो बाय स्टिक यहाँ पे ग्रूप क्लेक्टिव ना यहां पर ग्रूप क्लेक्टिव ना उनका एक क्वेस्टन टापिक है कैटल पीपूल पुलेस है ना अगर यह सब आता है तो इसको पुलल समझा जाता और किरिया पुलल लेगा तो क्या लगिए का भाई जब दो वो एक को पराप्त हो इससे पता चलता है कि बैठती है अलग अल और फादर बी है है इस condition में क्या होगा सिंगलर की पुलल सिंगलर एज होगा चलेंगे टू एंड थ्री जब भी अगर दो डिजिट एंड s से जुड़ा हो और दोनों डीजिट एक समान हो तो singular समझा जाएगा लेकिन यह पर two or three है अलग अलग है इसको पुलल समझा जाएगा two or three days five है ना मेक मैक मैड का होगा मेक पुलल है मैक सिंगलर है क्योंकि एस लगा है मेड भी टू है तो definitely क्या होना चाहिए मेक ही होना चाहिए चलेंगे little a little the little के साथ आने वला ना उनकंटेवल होता है तो अनकंटेवल ना जब भी आयागा तो किरिया सिंगलर होगा एनि थोड़ा दूद जो है उसके दोरह बिचा जा चुका है तो क्या होना चाहिए है अनकंटेवल भी होता है तो किरिया सिंगलर कंटेवल पैंस की उनकंटेवल होगे और लगवल लगवल आपके पूरेस जो ग्रामर से उसको कंप्लिट करा दिया गया है और बेस्ट आफ लाग कल के एक्जाम के लिए बेस्ट आप लग अगर जिसको भी कहीं प्रोब्लम्स है जिस भी टॉपिक्स में प्रोब्लम्स है कि आप हमको मैसेज करें कि सर्च का रिविजन कराईए लेकिन 90 पार जरूर लाना है मेरे जितने भी साइन्स के स्टुडेंट है 90 पार है ना चुकि आप ही लोग इस कोचिंग इंस्टूट्स के क्या है पोस्टर्स है और इस वीडियो को जरूर सेयर करें चारो तरफ